आज हम लोग आपके कक्षा बारह में कवि सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन, जिनको कि हम लोग अज्ञेय के नाम से भी जानते हैं, इनके द्वारा रचित हिरोशिमा कविता के दूसरे पद्यांश का संदर्भ, प्रसंग, व्याख्या, काव्य सौंदर्य और इस पद्यांश पर आधारित आपके बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखेंगे। लेकिन सबसे पहले हम लोग एक बार इस पद्यांश को पढ़ेंगे और इसमें जितने भी शब्द आए हैं, पहले इन सभी शब्दों पर एक नज़र डालेंगे और यदि इनमें से किसी का भी अर्थ कठिन होगा तो पहले उसका सरल अर्थ देखेंगे, फिर उसके बाद हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखेंगे। तो चलिए सबसे पहले हम लोग इस पद्यांश में आए हुए सभी शब्दों का सरल अर्थ देख लेते हैं। छायाएं, देखिए छायाएं सरल है, मनुष्यों की छाया, पेड़ पौधों की छाया, सबकी छाया पड़ती है तो वही छाया है। लेकिन यहाँ पर किसकी छाया है? मानव जन। मानव जन को आप मानव भी कह सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, मानव की सरल है। दिशाहीन, देखिए दिशाहीन का मतलब यहाँ पर जरा सा समझ लीजिए। देखिए जब रोज सूरज निकलता था, पूरब में निकलता था, तो जो मनुष्य थे उनकी उनकी जो छाया थी, उनकी जो परछाई थी, वो एक निश्चित दिशा में बनती थी। लेकिन आज जो मनुष्यों की छाया बनी हुई है वो दिशाहीन है। इसका मतलब ये है कि जब परमाणु बम का विस्फोट हुआ हिरोशिमा पर, तो चारों तरफ लाशें बिखरी हुई थीं, तो किसी की परछाई उधर, किसी की परछाई इधर, क्योंकि जो प्रकाश था वो धरती के नीचे से आ रहा था, ऊपर से नहीं आ रहा था। सूर्य तो निकला नहीं था, यानी वहाँ यहाँ पर उस सूर्य की बात हो नहीं रही है। तो दिशाहीन का मतलब यहाँ पर यही है कि इधर उधर प्रकाश बने हुए थे क्योंकि लाशें बिखरी हुई थी। ठीक है, सब ओर पड़ी, तीनों शब्द सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर थोड़ा बहुत परिवर्तन करना होगा तो व्याख्या में कर लेंगे। वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, कोई दिक्कत नहीं है। वह बरसा, सहसा माने अचानक, सहसा माने अचानक, बीचों बीच मतलब बीच में, बीचों बीच का मतलब बीच में, नगर के मतलब हिरोशिमा नगर के, नगर के मतलब हिरोशिमा नगर के। काल सूर्य, देखिए काल सूर्य मतलब मृत्यु रूपी सूर्य। काल का मतलब वैसे तो समय होता है और काल का मतलब मृत्यु भी होता है, तो काल सूर्य मतलब मृत्यु रूपी सूर्य के रथ के, तीनों शब्द सरल है। पहियों के ज्यों, ज्यों मतलब जैसे या जिस प्रकार, ज्यों माने जैसे या जिस प्रकार। अरे, अरे का मतलब होता है जो रथ का पहिया होता है उसके जो डंडे होते हैं उसको अरे कहते हैं। जरा सा यहाँ पर समझिए, देखिए ये रथ का पहिया है, ठीक ठीक है। अब ये इसकी धुरी है। अब इस तरह से देखिए डंडे लगे होते हैं ना, तो ये सब टूट के बिखर गए हैं। अरे मतलब वही डंडे टूट कर गए, टूट करके बिखर गए हैं। इसका मतलब जरा सा समझ लीजिए कि चारों तरफ लाशें बिखरी पड़ी थी, तो वो लाशें ऐसे ऐसे जो लाशें पड़ी थी वो ऐसे लग रहा था जैसे कि सूर्य के जो मृत्यु रूपी सूर्य है उसका पहिया टूट करके बिखर गया, उसके डंडे टूट करके बिखर गए हैं, तो अरे ठीक है। दसों दिशा में इसको बताना ही नहीं, आपको पता है कि दस दिशाएं होती हैं, चार दिशाएं होती हैं, चार दिशाओं के कोने होते हैं और ऊपर और नीचे दस दिशाएं होती हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। कुछ क्षण का कोई दिक्कत नहीं है। वह उदय अस्त, उदय अस्त सरल है। केवल एक प्रज्वलित, देखिए प्रज्वलित माने ज्वलंत, जलता हुआ, प्रकाशित, तीनों होता है। आप जैसा वाक्य बनाते समय बैठाएं वैसा बैठा लीजिए। क्षण सरल है, क्षण यानी पल, समय का एक जो आ, मापक है, छोटा सा मापक क्षण या पल की सरल है, कोई दिक्कत नहीं है। चलिए आगे देखिए। दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी फिर, सारे शब्द सरल हैं, तो सभी शब्दों का सरल अर्थ हम लोगों ने देख लिया। चलिए अब हम लोगों को इस पद्यांश की व्याख्या सीखनी है, लेकिन व्याख्या सीखने से पहले हम लोग थोड़ा सा इसका संदर्भ और प्रसंग लिख लेते हैं, फिर उसके बाद हम लोग इसकी व्याख्या सीखेंगे, क्योंकि आपके बोर्ड के पेपर में संदर्भ और प्रसंग भी लिखने के लिए आता है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले हम लोग इसका संदर्भ लिख लेते हैं। आप संदर्भ हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक हिंदी। यदि आर्ट के विद्यार्थी हैं तो हिंदी, साइंस के विद्यार्थी हैं तो सामान्य हिंदी के काव्य खंड में संकलित हिरोशिमा शीर्षक से उद्धृत है। इसके रचयिता सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय जी हैं। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका संदर्भ पूरा हो जाएगा। चलिए अब प्रसंग लिख लेते हैं। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश में कवि ने अमेरिका द्वारा जापान के नगर हिरोशिमा पर परमाणु बम के हमले द्वारा उत्पन्न विभीषिका, देखिए विभीषिका माने भयंकरता, ठीक है, विभीषिका का वर्णन किया है। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपका प्रसंग भी पूरा हो जाएगा। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश की व्याख्या को सीखते हैं। तो कवि अज्ञेय जी कहते हैं, छायाएँ मानव जन की दिशाहीन सब ओर पड़ी। कवि अज्ञेय जी अमेरिका द्वारा जापान के हिरोशिमा नगर पर परमाणु बम के हमले की विभीषिका का वर्णन करते हुए कहते हैं कि रोज की तरह ही आज भी मानव की छाया पृथ्वी पर बनी थी, किंतु आज, अब आ जाइए पद्यांश पर, किंतु आज मानव की छाया दिशाहीन होकर सभी ओर बिखरी पड़ी थी और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से इस लाइन की व्याख्या को देखते हैं, बहुत ही सरल है। देखिए मैंने कहा सबसे पहले आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और डैश डाल करके पहले थोड़ा सा आपको अपनी तरफ से जोड़ करके लिखना पड़ेगा। आपको अपनी तरफ से क्या जोड़ करके लिखना पड़ेगा, ध्यान से सुनिए। प्रस्तुत पद्यांश में कवि अज्ञेय जी अमेरिका द्वारा जापान के हिरोशिमा नगर पर परमाणु बम के हमले की विभीषिका का वर्णन करते हुए कहते हैं कि रोज की तरह ही आज भी मानव की छाया पृथ्वी पर बनी थी, किंतु आज, अब आ जाइए पद्यांश पर, किंतु आज मानव की छाया दिशाहीन होकर सभी ओर बिखरी पड़ी थी और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखिए। वह सूरज नहीं उगा था पूरब में, वह बरसा सहसा बीचों बीच नगर के। आगे अज्ञेय जी कहते हैं, वह सूरज आज पूरब में उदित नहीं हुआ था, वह सूरज आज अचानक हिरोशिमा नगर के बीच में बरसा था और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से देखिए, बहुत ही सरल लाइन है। कवि अज्ञेय जी कहते हैं, वह सूरज आज पूरब में उदित नहीं हुआ था, वह सूरज आज अचानक हिरोशिमा नगर के बीच में बरसा था और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखिए।
आगे कवि कहते हैं, काल सूर्य के रथ के पहियों के ज्यों अरे टूट कर बिखर गए हों दसों दिशा में। आगे कवि अज्ञेय जी कहते हैं, उस दृश्य को देखकर ऐसा लग रहा था। इतना अपने जोड़िए, उस दृश्य को देखकर ऐसा लग रहा था। अब लाइन पर आ जाइए, ऐसा लग रहा था जैसे, ज्यों जैसे मृत्यु रूपी काल, मृत्यु रूपी सूर्य के रथ के पहियों के डंडे, अरे अरे माने डंडे टूट कर दसों दिशाओं में बिखर गए हों, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए एक बार फिर से तीनों लाइन की व्याख्या को देखिए। मैंने कहा पहले थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ के लिखेंगे, उस दृश्य को देखकर ऐसा लग रहा था, उस दृश्य को देखकर ऐसा लग रहा था। लाइन पर आ जाइए, ऐसा लग रहा था जैसे मृत्यु रूपी सूर्य के रथ के पहियों के डंडे टूट कर दसों दिशाओं में बिखर गए हों, और पूर्ण विराम लगा देंगे। चलिए आगे देखिए, कुछ क्षण का वह उदय अस्त केवल एक प्रज्वलित क्षण की दृश्य सोख लेने वाली दोपहरी फिर। आगे कवि अज्ञेय जी कहते हैं, क्या कहते हैं, थोड़ा सा आपको फिर अपने से जोड़ के लिखना पड़ेगा, ध्यान से सुनिए। कवि परमाणु बम के विस्फोट को सूर्य का प्रतीक मानते हुए कहते हैं कि, इतना आपको अपने से जोड़ना है। फिर से एक बार सुनिए, कवि परमाणु बम के विस्फोट को सूर्य का प्रतीक मानते हुए कहते हैं कि, अब लाइन पर आ जाइए, कहते हैं कि कुछ क्षण का वह वह बम रूपी सूर्य का उदय और अस्त केवल एक क्षण के लिए ज्वलंत होने वाली, प्रज्वलित ज्वलंत होने वाली वह दोपहरी सभी दृश्यों को सोख लेने वाली थी। फिर अपने से जोड़ेंगे, अर्थात सब कुछ जलाकर राख कर देने वाली थी, और पूर्ण विराम लगा देंगे। फिर से एक बार तीनों लाइन की व्याख्या देखिए, यही तीन लाइन आपको ध्यान से समझना है।
क्योंकि इसके नीचे देखे देखिए रेखा भी खींची हुई है। तो देखिए सबसे पहले आप जोड़ेंगे अपने से, कवि परमाणु बम के विस्फोट को सूर्य का प्रतीक मानते हुए कहते हैं कि, अब आ जाइए पद्यांश पर, कहते हैं कि कुछ क्षण का वह परमाणु बम रूपी सूर्य का उदय और अस्त और केवल और केवल एक क्षण के लिए ज्वलंत होने वाली ज्वलंत होने वाली वह दोपहरी सभी दृश्यों को सोख लेने वाली थी, अर्थात सब कुछ जलाकर राख कर देने वाली थी। पूर्ण विराम लगा देंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। देखिए एक चीज़ आपको लग रहा होगा कि ये फिर हमने नहीं बोला, तो इस फिर को जो अगला पद्यांश आएगा वहाँ पे ऐड करना है, ठीक है। तो चलिए व्याख्या पूरी हुई। अब हम लोग इसका काव्य सौंदर्य और इस पद्यांश पर आधारित आपकी बोर्ड की परीक्षा में पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। तो चलिए पहले हम लोग इसका काव्य सौंदर्य देख लेते हैं। यदि हम लोग इस पद्यांश में रस की बात करें तो इसमें भयानक रस है, और यदि छंद की बात करें तो यह मुक्तक छंद है, और यदि अलंकार देखा जाए तो इस पद्यांश में अनुप्रास, रूपक, उत्प्रेक्षा और उपमा ये मुख्य अलंकार हैं। भाषा इस पद्यांश की खड़ी बोली है, शैली इसकी प्रतीकात्मक है, गुण इसमें ओज है, और यदि शब्द शक्ति देखी जाए तो शब्द शक्ति इसमें लक्षणा है। चलिए अब हम लोग इस पद्यांश पर आधारित पूछे जाने वाले संभावित प्रश्नों को हल करना सीखते हैं। लेकिन सबसे पहले हम लोग प्रश्न की सूचना को पढ़ लेते हैं कि आखिर आपके बोर्ड के पेपर में किस तरह से प्रश्न पूछा जाता है। तो आप भी मेरे साथ पढ़ लीजिए। देखिए प्रश्न इसी तरह से पूछा जाता है, उपर्युक्त पद्यांश को पढ़कर निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। और आपके बोर्ड के पेपर में इसी तरह से पांच प्रश्न पूछे जाते हैं। चलिए यहाँ पर जो मैंने पांच प्रश्न लिए हैं उनको हल करना सीखते हैं। तो पहला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, वह सूर्य किस दिशा में उदित हुआ था? यदि आपने व्याख्या को अच्छी तरह से समझा है तो आप लिख लेंगे। आप उत्तर डालेंगे और लिखेंगे, कवि परमाणु बम को सूर्य का प्रतीक मानते हुए कहता है कि वह सूर्य पूरब दिशा में नहीं अपितु हिरोशिमा शहर के चौक पर उदित हुआ था, या आप कह सकते हैं हिरोशिमा शहर के बीच में बरसा था, ऐसे भी लिख सकते हैं। चलिए दूसरे प्रश्न पर चलते हैं।
दूसरा प्रश्न आपसे पूछ रहा है, काल सूर्य के रथ के, देखिए कविता की लाइन है, काल सूर्य के रथ के कविता की लाइन है। प्रश्न पूछ रहा है पंक्ति में कौन सा अलंकार है। यदि आपने व्याख्या सुना होगा ध्यान से तो मैंने यहाँ पे कहा था मृत्यु रूपी सूर्य, तो रूपक अलंकार है। तो आप उत्तर डालेंगे और लिखेंगे उपर्युक्त पंक्ति में रूपक अलंकार है। ठीक है, इसका उत्तर भी हो जाएगा। चलिए अगला प्रश्न देखिए। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, मानव जन की छायाएं किस दिशा में पड़ी हैं। तो देखिए मैंने व्याख्या बताया है, बहुत ही सरल है। आप उत्तर डालेंगे और लिखेंगे मानव जन की छायाएं दिशाहीन होकर चारों ओर बिखरी पड़ी हैं। ठीक है, और इसका उत्तर भी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, प्रस्तुत पद्यांश के शीर्षक एवं कवि का नाम लिखिए। तो बहुत ही सरल है, आप उत्तर डालेंगे और लिखेंगे प्रस्तुत पद्यांश के शीर्षक का नाम हिरोशिमा एवं कवि का नाम सच्चिदानंद हीरानंद वात्सायन अज्ञेय है और इसका उत्तर भी हो जाएगा। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न आपसे पूछ रहा है, रेखांकित अंश की व्याख्या कीजिए। तो चलिए पहले हम लोग देख लेते हैं कि रेखांकित अंश है कहाँ पर। तो देखिए आपको तीन लाइन दिख रही है, मैंने टिक लगा दिया है। इन्हीं तीन लाइन की व्याख्या हमको करनी है। कैसे करनी है चलिए देखते हैं। सबसे पहले आप उत्तर हेडिंग डालेंगे और उत्तर के बाद लिखेंगे रेखांकित अंश की व्याख्या और डैश डाल करके लिखेंगे प्रस्तुत रेखांकित अंश में कवि परमाणु बम के विस्फोट को सूर्य का प्रतीक मानते हुए कहते हैं कि, इतना मैंने अपने से जोड़ा है, ठीक है। अब लाइन की व्याख्या आगे है। कहते हैं कि बम रूपी उस सूर्य का उदय और अस्त केवल एक क्षण का था और केवल उसके एक क्षण की ज्वलंत दोपहरी, जलने वाली दोपहरी सब दृश्यों को सोख लेने वाली थी, अर्थात सब कुछ जलाकर राख कर देने वाली थी। मैंने ऐसे ही तो बताया था और वही चीज़ मैंने लिखा है और इस प्रश्न का उत्तर भी पूरा हो जाएगा।